Hi everyone, welcome back. Yash here. इस वीडियो में हम packages के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपको packages के बारे में बताने वाला हूँ कि packages क्या होते हैं। तो मैं क्विकली स्लाइड को चेंज करता हूँ और देखते हैं packages के बारे में। जैसा कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, a Java package is a group of similar type of classes, interfaces and sub packages. तो जावा में पैकेज ग्रुप होता है सिमिलर टाइप ऑफ क्लासेस का या इंटरफेसेस का या फिर सब packages का। किसी भी ऐसे ग्रुप को आप पैकेज बोलेंगे। अब हम देखते हैं कि जावा में पैकेज कैसे एक्सेस कर सकते हैं हम। तो packages को एक्सेस करने के लिए जावा में तीन तरीके हैं। या तो आप import पैकेज डॉट स्टार करके पैकेज को एक्सेस करिए, या import package dot class name, या फिर आप फुली क्वालिफाइड नेम वाला भी तरीका अपना सकते हैं। तो ये तीन तरीके आपके पास हैं और हम तीनों तरीके के बारे में इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आप पैकेज को कैसे एक्सेस करेंगे। तो मैं इक्लिप्स आईडी पे स्विच करता हूँ और बताता हूँ आपको इन तरीक़ों के बारे में। तो यहाँ पे मैंने एक माई पैकेजी प्रोजेक्ट बना रखा है। इसके अंदर मैं दो पैकेज बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करूँगा, न्यू पे क्लिक करूँगा और पैकेज पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे मैं पैकेज बनाऊँगा पैकेज वन और यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करूँगा। एक और पैकेज बनाता हूँ पैकेज टू। तो ये दो पैकेज आपके पास रेडी हो गए। अब इन दोनों packages के अंदर मैं एक एक क्लास भी बना लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं बनाऊँगा डेमो वन नाम की class, public static void main पे टिक करूँगा और फिनिश पे क्लिक करूँगा। और पैकेज टू के अंदर भी एक क्लास बनाऊँगा मैं, डेमो टू नाम की क्लास। तो यहाँ पे डेमो टू नाम की क्लास बना ली मैंने, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन पे टिक करूँगा, फिनिश पे क्लिक करूँगा। तो मैंने यहाँ पे दो पैकेज बनाए हैं, package one, package two. Package one के अंदर मैंने डेमो वन नाम का क्लास बनाया है, पैकेज टू के अंदर मैंने डेमो टू क्लास बनाया है। इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ अब। तो हमारे पास दो क्लासेस हैं, डेमो वन, डेमो टू, और दो packages हैं, पैकेज वन, पैकेज टू। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक मेथड लिखने वाला हूँ मैं। तो मेथड लिखूँगा मैं पब्लिक स्टैटिक वॉइड प्रिंट, और इस मेथड के अंदर मैं कुछ भी प्रिंट करवा लेता हूँ system dot out dot print L N की हेल्प से, और मैं लिख लेता हूँ, मान लीजिए दिस इज़ पैकेज टू, और इस मेथड को मैं कॉल कर कॉल करवाता हूँ। तो कॉल करवाने के लिए सिंपली आपको प्रिंट लिखना होगा और कंपाइल एंड रन करवाता हूँ। तो देखिए this is package two print हो रहा है यहाँ पे। तो ये तो सिंपल है कि हम लोग सेम पैकेज के अंदर ही इस मेथड को कॉल कर रहे हैं। अब मैं क्या करूँगा, जो मैंने पैकेज टू के अंदर ये मेथड बना रखा है प्रिंट नाम का, उसको मैं ये जो पैकेज वन है इसके अंदर जो डेमो वन नाम की क्लास है इसके अंदर से मैं इसको एक्सेस करने का ट्राई करूँगा।
तो करता हूँ ट्राई। तो मैं क्या करूँगा, ये जो प्रिंट नाम का फंक्शन है वो डेमो टू नाम के क्लास के अंदर है और ये स्टैटिक फंक्शन है। तो स्टैटिक मेथड को कॉल करने के लिए आप क्लास का नेम लिखिए सिंपली, जिस क्लास के अंदर वो मेथड है, और उस मेथड का नेम लिखिए। आप ऐसे कॉल कर सकते हैं, आपको ऑब्जेक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं होती है और ऑब्जेक्ट बना बनाते भी नहीं हैं हम स्टैटिक मेथड के लिए। तो मैं वही करने वाला हूँ। तो यहाँ पे क्या करूँगा, डेमो टू लिखूँगा डॉट प्रिंट लिखने का प्रिंट लिखूँगा। अभी देखिए यहाँ पे सिर्फ मैंने पैकेज कहीं import नहीं किया है, अभी मैं सिर्फ ऐसे ही एक्सेस करने का ट्राई कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं कंपाइल एंड रन करवाता हूँ तो ये देखिए एरर आ रही है हमारे पास। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे import करवा लेता हूँ पैकेज को। तो हम पहले वाले तरीके से import करवाने वाले हैं, तो डॉट स्टार मेथड को यूज़ करेंगे। तो पैकेज टू को हमें import करवाना है, तो import package two dot star लिख दूँगा मैं यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे इस प्रोग्राम को कंपाइल एंड रन करवाऊँगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अब आप एक्सेस कर पा रहे हैं इस पैकेज, इस मेथड को डेमो टू के अंदर जो प्रिंट नाम का मेथड है जो मैंने यहाँ पे इस पैकेज टू में बनाया था वो आप पैकेज वन में एक्सेस कर पा रहे हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे पैकेज को import करवा लिया है। अब हम दूसरा तरीका देखते हैं। अभी तो देखिए डॉट स्टार वाला तरीका देखा, और डॉट स्टार वाला तरीका हम तब यूज़ करेंगे जब हम उस packages के अंदर सारी क्लासेस को एक्सेस करना चाहते हैं। आपने अगर कोई पैकेज बनाया होगा तो उसके अंदर कई सारी क्लासेस बनाई होंगी, और उन सारी क्लासेस को एक्सेस करने के लिए आप सीधे डॉट स्टार लिखिए और आप जितनी भी उस पैकेज के अंदर क्लास होंगी वो सारी क्लासेस को एक्सेस कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको कोई स्पेसिफिक क्लास एक्सेस करना है, मान लीजिए आपको सारी क्लासेस को अननेसेसरी नहीं लोड करवाना या import करवाना है अपने प्रोग्राम में, तो आप सिर्फ उस स्पेसिफिक क्लास का नेम दीजिए। तो मैं यहाँ पे उस स्पेसिफिक क्लास का नेम देने वाला हूँ जो कि हमारी क्लास है डेमो टू। तो डेमो टू लिखूँगा मैं यहाँ पे सिंपली, जो कि हमने डेमो टू नाम की क्लास के अंदर का जो मेथड है प्रिंट उसको एक्सेस करना है ना, तो हमें डेमो टू लिखना पड़ेगा और यहाँ पे रन करवाऊँगा। तो देखिए अभी भी रन हो रहा है। दूसरा तरीका भी हमने देख लिया। अब हम लास्ट तरीके के बारे में देखते हैं कि फुली क्वालिफाइड नेम के तरीके से हम कैसे पैकेज को एक्सेस करेंगे। तो मैं इस लाइन को रिमूव कर देता हूँ और फुली क्वालिफाइड नेम वाला तरीका और ज़्यादा सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना है। अभी आप डेमो टू डॉट प्रिंट लिख रहे थे, अब आपको इसके पहले जो है वो पैकेज का नेम भी लिख देना है। तो पैकेज का नेम है हमारा पैकेज टू डॉट लगाना है, उसके बाद उस क्लास का नेम जिस क्लास को आप एक्सेस करना चाहते हैं और उस मेथड का नेम। ये सिंपली आप इस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। और मैं इस प्रोग्राम को कंपाइल एंड रन करवाऊंगा। देखिए आप एक्सेस कर पा रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपने packages को एक्सेस कर सकते हैं। आपके पास तीन तरीके हैं, मैंने तीनों तरीक़ों को आपको बताया। अभी मैं यहाँ पे स्टैटिक मेथड बना रहा था तो मैं सिंपली यहाँ पे बिना ऑब्जेक्ट को Create किए ऐसे एक्सेस कर पा रहा हूँ। लेकिन जब आप स्टैटिक मेथड नहीं बनाएंगे तो आप ऐसे कॉल नहीं कर सकते हैं, आपको उनका ऑब्जेक्ट भी बनाना पड़ेगा क्लास का, तो वो आप खुद कर सकते हैं। मैंने आपको ऑब्जेक्ट्स के बारे में बताया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.